हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ यासमी अक्षे कुमार करीना कपूर दिलजी दुसांज अक्या राडवानी के फिल्म गुड नियूस छेडर्स पर रुलीज हो गई है फिल्म को ना सिफ लोगों से बलकि कृटिक्स से भी काफी अच्छे रिस्पॉंस मिले है लोगों ने इस फिल्म को अभी से ही बलॉकबस्टर बताना शुरू कर दिया है लेकिन लगता है फिल्म को किसी की नजर लग गई जैसे कि आप जानते हैं फिल्म की कहानी इन विट्रो फोर्टिलाजेशन टेक्निक पर बेस्ट है भले ही इस फिल्म को लोगों ने काफी पसंद किया हो लेकिन फिल्म पर एक बड़ी मुसीबत आ गई है खबरों की माने तो करनाटका के हाई कोट में एक जनहित याचिका दायर कर फिल्म पर रोख लगाने की मांग की गई है इस पिटिशन में लिखा है कि फिल्म IVF की विश्वस्नियता के बारे में बहुत सारे भ्रम और अनिश्चिता पैदा करती है बता दे कि इस याचिका को मैसुरू निवासी और येस ट्रस्ट के अध्यक्ष में समिम रजा ने दायर किया है इस याचिका में दावा किया गया है कि ये फिल्म चाइडलेस कपल्स को गुमरा करती है और IVF सेंटर की विश्वस्नियता पर सवाल खड़ा करती है पिटिशन फाइल करने वालों में CVFC यानि की Central Board of Film Certification को भी जिमिदा ठहराया है ऐसे में कहना गलत नहीं होगा कि अगर फिल्म के मेकर्स की तरफ से कोई reaction सामने नहीं आता है तो आने वाले दिनों में फिल्म की कमाई पर बुरा असर पर सकता है साथ ही फिल्म पर रोक भी लगाए जा सकती है अब देखना ये होगा कि फिल्म मेकर्स कब तक इस पर अपना रियाक्शन देते हैं बात करें इस फिल्म की तो ये फिल्म है दो कपल पर एक है मुंबई के हाई सुसाइटी बिसनस्मान तो दोस्रे हैं चंदीगर के अलहर देसी इन दोनों का ही सरनेम बत्रा होता है जिसकी वज़े से IVF टेक्निक में गरबड़ी आ जाती है इन दोनों की पत्निया प्रेगनेंट तो हो जाती है लेकिन फादर चेंज हो जाते है इस कन्फूजन पर बेस्ट है फिल्म गुड नियूज क्रिटिक्स का कहना है कि बतौर डेरेक्टर राजमेता ने काफी फ्रेश सब्जेक्ट उठाया है खर देखने वाली बात ये होगी कि कमाई के मामले में फिल्म कैसा प्रोडर्शन करती है वैसे आपने ये फिल्म देख ली है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये फिल्म कैसी लगी सवाल पहले करन जी से सर अपने कहा था गुड न्यूस की जो स्पेलिंग है उसके पीछे कहानी है दट डबल डबल्यू सो प्लीज शेर दाट कहानी के पीछे आप कहां के पीछे? सर यहां कियाता था अचाँ आप यहां यह क्या कहाता था था हम स्पेलिया में क्या था मेरा एक एक superstition मेरा भी था के अलफबेट से. फिर कुछ ऐसे रिलीज हुए फिल्म के साथ, जिसमें करीना कपूर भी थी एक ऐसी फिल्म में, जो जयादा नहीं चली, तो मुझे लगा के ये के अक्षर, ये मैं बस ये ऐसा superstition के साथ मैं बैठ चुका हूँ, आप अक्षर आप्तवा लगा बडाली के अवा फिल्म में एप लूए लगा भी खिल्यादा वे लगांगता हूँ तो नहीं एक अटनाख से जिए हुएं कि आप्या हुएं हुएं के अग्षाई हूएं कि अजया रहाएं गवा थेँएपूर्ण English. You don't have a good news, it's good news. So they said, then we'll have to change the spelling. And I realized it's his first outing. Azeem is a very passionate young man. And I felt that कल को कुछ गलत हो गया, they'll blame it on me and the spelling. So I said, please change it. And they decided to call it N-E-W-W-Z. Personally it's rather ridiculous, but it's actually, everyone has learned to accept it and really envelop it. So, well done Raj, thank you. And in fact, we're going to make sure that you change the spelling of all our films. And if this film does well, then you'll be the spell man at Dharma. Okay. Akshay Paji, Kareena and Kiara, aapse sawaal hai ki, this is the, if I'm not wrong, please correct me, this is your first attempt to have a slice of life comedy with that comedy of errors wala script. Matye, yeh jo film hai. So, what was your first reaction when you got the script? Matye, Diljeet Paji has done Mukhtar Chadda and other films which has a slice of life comedy kind of stuff. But what was your first reaction? This is why I told you, who is asking? Aap teeno se? Teeno se? Anji. Okay, I was very good at that. I still remember because this was a story that I had brought to you. So, they came to my house and they heard a story. And it was about a half or two hours of narration. And I said, it's a very good story. Then I said, what else is it? Then I said, I'm making a short film, I'm making good news, I said, what's the story? Then they've read the story about two minutes. I said, they've forgotten half an hour and they've made it. So, I have made it. And then after that, this is a slice of life story, which is very good. I really enjoyed this story. And I'll tell you, this is a tragedy that you've seen in the trailer. This is a tragedy that you've seen, and it's taken away by itself. Kareena Ji and Kira, your inputs. रख टरहीे आए एक्राष निमा परत्व फिसल्डर एक पर्क्षिर्ट लूकों अनोप टूकसि वेए हैं इसके लीटुच्छुछ तरहारा एक अपर्कॉंड एक फौकस अट्था अए चाहलं बंगाया I was like, why not, the whole package is great actually Akshay was not on board at that time I was the first one that came on board I didn't know who the rest of the cast was but I said, yeah, I want to trust Raj and let's just do it and I think it's quite funny I was rolling on the floor laughing when he narrated it to me and I was the last one on board so I knew all three of them were on board and I was like, this is a huge opportunity for me to work with all of them this is my first film with Dharma so that itself was a big moment for me and yeah, I mean, for me, like Karan sir said I'm the junior most here and there's so much to learn it's a character that Raj has given me which he really worked with me on this one and I really hope you guys like it I love the way I've become sir only on this stage drop it, babe Diljeet actually, very exciting because I remember speaking to him and I think when he heard that you know, he heard the ensemble I think immediately kind of it excited him and I think he kind of like was agreeable to be on the film as soon as I think he heard the cast Thank you sir Namaskar I'm Rekha Khan Now Bharat Time First of all, I want you to give a lot of good news to all of you It's a very wonderful trailer and we can see a lot of fun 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 this is my question from all of you from all of you we always talk about good news but it's only about good news that sometimes the other people talk about good news this is the thing that there is something that comes to the home where terrible news in the house what good news is the thing that there is a lot of fun about good news कि क्या करन आपके लिए किया गुड निव हो सकती है?, और लिएा लिए काको मुझे बंक कि अमय आपके लिए क्या फिस रहु सकती है? यह मैं सभी जाना साहूंगे आपके लिए कि I international देश मुझे लगतAh ki, कि एक दो मिनिट या पांच मिनिट या फंदरा मिनिट के बाद में कुछ बुरा सुन लूँगा, तो वो गुड न्यूस का ज्यादा, of course, unless it's the birth of a child, जैसे मुझे अभी भी यादे, when I got the information of my two babies, what that felt, लेकिन good news का जो होता है, good news के बाद हमेशा कोई ना कोई बाद न्यूस ही आ जाता है, तो I will face की कभी खुशी कभी गम, kind of situation हो जाता है हमारे जिंदगी में, so I don't hold on to that news with that much joy, ever, मुझे लगता है कि हमेशा के बाद कुछ बुरा ही होने वाला है, I'm a little bit of a cynic like that, लेकिन good news का माँ बहुत सारी हो सकते हैं, मुझे तो good news यह होता है, जब एक एक अक्टर कम प्राइस फिमिल कर दे, सबसे बड़ा news वो है, और वो good news Akshay ने मुझे आज तक नहीं दिया. Kareena, आपके लिए क्या हो सकती है good news? I can't beat that answer, so I don't think we should answer this question. और Akshay आपके लिए? मेरे लिए मैं तो bad news में भी good news ढूंदता हूँ. So, मैं एक बहुत ही positive किसम का इंसान हूँ, तो मुझे कुछ भी चीज आप दे दो, मैं उसके अंदर एक good news निकाल के शोड़ूँगा. And कियारा आपके लिए? Really, nobody can be this answer now. Right now, I think every time I sign a good film that I'm excited about. Oh my God, good. Diljit, आपके लिए? विल्हाल तो ये फिल्म जी. And Karan, एक सवाल मेरा आपसे, एक और सवाल है, कि इस फिल्म को बनाने के पीछे, आपके क्या सोच थी? कि ये सही बात है कि cinema जो है वो entertainment को ही, मतलब पहला तो उसका उदेश्य entertainment को पूरा करना ही होना चाहिए. तो क्या इसके पीछे था? इसके पीछे, आपके सोच क्या थी? कि एक फिल्गुड वाली movie दें, या और कुछ आप सोच रहे थी? I was actually, मैं जैसे Akshay ने कहा, कि हम एक छोटी फिल्म बना रहे थे, मैं हमेशा रिशिकेश मुकरजी साहब जो बनाते थे, social comedies बनाते थे, तो मेरी हमेशा ये चाह थी, कि हम धर्मा प्रडुक्शन में ऐसी फिल्म बनाए, that'll be a social comedy, जो relevant भी हो, emotional भी हो, हसाय भी, रुलाय भी, और एक फिल्गुड वाली फैक्टर हो फिल्म में, आज तक अच्छी धर्मा ने उस किसम की फिल्म नहीं बनाई, जैसे यह है, जैसे ब्रांडे रिशिक मुकरजी, तो जब मैं अक्षे के घर गया, तो मैं एक बड़ी स्क्रिप्ट वाली फिल्म नहीं गया, जैसे बड़ी स्क्रिप्ट वाली फिल्म नहीं गया, जैसे बड़ी स्क्रिप्ट वाली फिल्म नहीं गया,